नमस्कार, आप देख रहे हैं News11 Bharat डिजिटल। मैं हूं अभिषेक सिन्हा आपके साथ। रांची समेत पूरे झारखंड और बल्कि पूरे देश में अब आप कह सकते हैं श्रद्धा का केंद्र है देवड़ी मंदिर। करीब 700 वर्ष पूर्व इस मंदिर के निर्माण की बातें सामने आती हैं। सन 1200-1300 ईस्वी के बीच में कहीं मंदिर का निर्माण हुआ था। देश में इसलिए चर्चित बोल रहा हूं, प्रसिद्ध बोल रहा हूं, क्योंकि रांची, माफ कीजिएगा, हिंदुस्तान के क्रिकेट टीम के कप्तान रांची के राजकुमार महेंद्र सिंह धोनी भी देवड़ी माता की महिमा के आगे माथा टेकते हैं और देवड़ी मंदिर लगातार जाते आते रहते हैं। वही नहीं, उनके अलावा राजधानी के और झारखंड के कमोबेश सभी बड़े नेता, मुख्यमंत्री से लेकर सारे बड़े नेता और देश के कई बड़े नेता वहां आते जाते हैं। वीआईपी मूवमेंट अक्सर लगा रहता है। अगर आप जाना चाहें तो शायद आपको कई बार लंबी कतारों का सामना करना होगा। ये देवड़ी मंदिर जिसको आस्था का केंद्र माना जाता है, श्रद्धा का केंद्र माना जाता है, बताया जाता है कि उसके अंदर 16 भुजाओं वाली काली मां विराजमान है। साढ़े तीन फुट की प्रतिमा में वो अविस्मरणीय शक्ति मानी जाती है जिसके सामने पूरा देश सर झुकाता है। आखिर उसके फाटक पर ताले लगा दिए जाते हैं, फाटक बंद कर दिया जाता है। और फाटक बंद करने के पीछे कारण क्या होता है? स्थानीय राजनीति एक बड़ा कारण बन जाती है। कहा जाता है कि ट्रस्ट का गठन ठीक से नहीं किया गया, इसलिए ताला बंद कर दिया गया। ट्रस्ट का गठन ठीक से नहीं किया गया, इसलिए श्रद्धालुओं को उसकी माता के दर्शन करने से रोक दीजिएगा। आप 700 वर्षों से जो मंदिर चली आ रही है एक परंपरा के अनुरूप, जिसके गर्भगृह में आप छेड़छाड़ नहीं कर सकते, ना बना सकते हैं, ना बिगाड़ सकते हैं, आप उनका पट बंद कर देंगे साहब, ये कहां का इंसाफ है? लेकिन देवड़ी मंदिर का पट बंद कर दिया गया। जब पट बंद हुआ तो प्रशासन भी जागा, आनन फानन एसडीएम वहां पहुंचे। और ये देखकर आपको आश्चर्य होगा, ये सुनकर आश्चर्य होगा कि जिला प्रशासन को 4 घंटे मशक्कत करनी पड़ी मंदिर का ताला खुलवाने के लिए। इतने हावी हो गए हैं लोग। दो समुदायों का नाम भी सामने आ जा रहा है कि एक समुदाय दूसरे पर आरोप लग रहा है, दूसरे समुदाय पहले पर आरोप लग रहा है। लेकिन इन सब के बीच देवड़ी मंदिर, देवड़ी माता का, माता की जो उनकी स्थापना का जो मुद्दा रहा, उनकी स्थापना का जो विषय रहा, उनकी जो महिमा रही है, वो कहीं ना कहीं तार तार होती रही लोगों के बीच। लोगों का मन क्रोध से भर उठा, गुस्से से भर उठा। यही कारण है कि आज बुंडू तमाड़ बंद का आह्वान किया गया और बंद को स्वतः समर्थन मिल गया। लोगों ने खुद ब खुद अपनी दुकानें बंद कर दी, क्योंकि कई ऐसे लोग हैं जो अपना अपने कार्य पर जाने से पहले, अपने घर में जाने से पहले माता के मंदिर के बाहर माथा जरूर टेकते हैं। दो कहानियां हैं देवड़ी मंदिर को लेकर। एक कहानी तो है कि उनके एक भक्त को स्वप्न आया था कि जंगल के भीतर कहीं मंदिर है, माता ने खुद स्वप्न में उसको बताया, जिसके बाद उसने घने जंगलों के भीतर माता की खोज की, वहां तक पहुंचा और उसके बाद माता की मंदिर, माता का मंदिर लोगों के सामने आ पाया। दूसरी कहानी है कि एक राजा हुआ करते थे, जब युद्ध हार कर लौट रहे थे राजा केरा, तो उनको स्वप्न आया कि मेरा मंदिर बनवाओ, और तब उन्होंने मां देवड़ी की स्थापना की, वहां पर वहां पर मंदिर बनाया। दोनों कहानियों में से कौन सी सच्ची है इस पर पुष्टि कर पाना मुश्किल है, क्योंकि उस देवड़ी मंदिर के इतिहास के बारे में जब जानकारी ली गई, भूगर्भवेत्ता उसमें जुटे, तो भी यह माना गया कि तेरहवीं, बारहवीं, तेरहवीं शताब्दी के आसपास देवड़ी मंदिर का निर्माण कराया गया था। तो देवड़ी मंदिर को लेकर कई तरीके की किंवदंतियां हो सकती हैं, लेकिन माता की महिमा को लेकर किसी तरीके की कोई किंवदंती नहीं और कोई सवाल भी नहीं है। उसके बावजूद पट बंद करने वाले क्या माता की महिमा से वाकिफ नहीं है? लेकिन मामला कुछ और है, मामला राजनीति रंग ले चुका है 800 करोड़ के कारण। दरअसल देवरी देवड़ी मंदिर के वो उत्थान के लिए और उस पूरे परिसर को डेवलप करने के लिए राज्य सरकार ने 800 करोड़ की राशि का आवंटन किया है। विकास मुंडा, वहां के तमाड़ के विधायक, सीएम झारखंड के हेमंत सोरेन ने वहां के देवड़ी मंदिर को विकसित करने का निर्णय लिया है। ये 800 करोड़ रुपए कई लोगों के आंखों में शायद खटकने लगे हैं, जिसके कारण ये पूरा मामला एक अलग ही रफ्तार पकड़ता जा रहा है। हर व्यक्ति कहीं ना कहीं ट्रस्ट में शामिल होना चाह रहा है, कहीं ना कहीं देवड़ी मंदिर परिसर पर अपना दबदबा चाहता है। ट्रस्ट गठन को लेकर भी कई तरीके के सवाल खड़े किए जा रहे हैं। इसको देखते हुए तो यही लगता है कि जिला प्रशासन को ट्रस्ट की समेत व्यवस्था अपने पास रखनी चाहिए, क्योंकि आने वाले समय में भी ये विवाद गरमाता रहेगा और इस विवाद पर किस तरीके से काबू पाया जाए यह भी एक जिला प्रशासन के लिए बड़ी चुनौती बनता रहेगा। और जब माता की महिमा के साथ श्रद्धालुओं की भक्ति का, का मामला सामने आएगा तो विवाद बढ़ेगा और विवाद ज्यादा ना बढ़ जाए, इसको रोकने के लिए जिला प्रशासन को अपने तरफ से पहल जरूर करनी चाहिए। बहरहाल बने रहिए News11 Bharat डिजिटल के साथ। मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।
Like and share videos, subscribe करें हमारा चैनल और प्रेस करें BELL ICON. News11 Bharat, सच है तो दिखेगा।